Hello everyone, मैं हूँ Jyoti and welcome back to my channel. So आज हम बनाने वाले हैं कार्डबोर्ड की हेल्प से photo frame. सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो ये कार्डबोर्ड का एक जो शीट थी उसको मैंने स्केल की हेल्प से लाइन खींच के then cut कर लिया था। सो मैं अब रेक्टेंगुलर photo frame बनाने वाली हूँ। सो उसकी लेंथ और विड्थ में थोड़ा सा डिफरेंस रखा है। Then इसको स्टेपल कर लिया है। अब हम जो भी photo frame है उससे बड़े साइज़ का एक पेपर लेंगे। सो मैं वाइट फ्रेम बनाने वाली हूँ तो मैंने वाइट पेपर लिया है। Then हमारी जो फ्रेम फ्रेम को रखकर हम अंदर और बाहर की साइड आउटलाइन बना लेंगे पेन की हेल्प से। सो ये देखिए, मैंने फ्रेम को रख के अंदर और बाहर आउटलाइन बना ली है। अब ये मैंने लोहे की एक रॉड ली है, इसी रॉड की जो लेंथ है उतनी ही चौड़ी मैंने फ्रेम को कट किया है। सो मैं रॉड को रखकर ही इसके चारों ओर वापस से लाइनिंग बना खींच दूंगी उतनी ही चौड़ी और वो उतनी ही चौड़ी अंदर की साइड भी। Then ये मैंने अंदर की साइड क्रॉस बनाया है, इसको हमें कट करना है, ये एक्स्ट्रा पेपर है। ये देखिए अंदर हमने आउटलाइन बना ली है उतनी साइज़ की, अब हम बाहर बना रहे हैं। सो अब हम इस जो एक्स्ट्रा पेपर है उसको हम कट कर देंगे। तो ये बाहर का हमारा एक्स्ट्रा पेपर कट हो चुका है। अब हम जो अंदर भी एक्स्ट्रा पेपर है उसको भी कट कर देंगे। ध्यान रहे जो क्रॉस में हमने जो लाइन खींची थी आप उसी पे पहले कट कीजिएगा। Then अब फ्रेम को रखकर हम जो बाहर की आउटलाइन है उसको पेस्ट करते जाएंगे। सो फ्रेम्स के जो चारों कोन जो चारों कोने हैं उसको हम आड़ा कट कर लेंगे। ये देखिए आप देख रहे हैं इस तरह से। Then उसको पेस्ट करते जाएंगे। अभी अंदर भी हमने उसको तिरछा तिरछा कट कर लिया और जो एक्स्ट्रा पेपर था उसको हम अब कट कर देंगे। सो ये जो हमारा एक्स्ट्रा पेपर हमने कट कर दिया है। अब इसको इसी तरह जिस तरह हमने बाहर आड़ा कट किया वैसे अंदर भी कट कर देंगे। Then उसको ग्लू की हेल्प से पेस्ट करते जाएंगे। अगर आपके पास ग्लू ना हो तो आप फेविस्टिक का भी यूज़ कर सकते हैं।
और अगर आप चाहें तो दूसरे कलर की फ्रेम के लिए दूसरा जो पेपर है या शीट है, आप जो भी यूज़ करना चाहे वो कर सकते हैं। मुझे वाइट फ्रेम चाहिए थी सो मैं वाइट शीट यूज़ कर रही हूँ। ये जो पेपर है ए फोर साइज़ से थोड़ा सा बड़ा पेपर है, because जो मेरी फ्रेम है वो फ्रेम ही ए फोर साइज़ की है, तो मैंने इसके फ्रेम के कवर के लिए थोड़ा बड़ा साइज़ का पे, पेपर लिया है। सो ये देखिए हमारे अंदर की जो शीट थी वो भी हमने पेस्ट कर दी है फ्रेम में। Then हमारी ये फ्रेम में बनके रेडी। तो ये देखिए इसका फाइनल लुक। और ये जो ड्राइंग्स है ये मैंने खुद अपने हाथों से बनाई है। आप चाहे तो गूगल पे बहुत सारे पिक्चर्स अवेलेबल हैं, वो प्रिंट आउट करके निकाल सकते हैं। Then उसको पीछे से पेस्ट कर दीजिएगा। सो हमारी फ्रेम से बन के रेडी। ये है इसका final look. So thank you for watching.